SSC JE के लिए आप आइदर सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल जिस भी आप जो है वो ब्रांच से फॉर्म फिलअप कर रहे हो, आपके पास जो है वो EWS certificate first अगस्त 2024 से पहले बना होना चाहिए और फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद बना हो तो वो ज़्यादा बेटर होगा। तो देखो इसके बारे में जो है पूरी डिटेल में मैं बात करूंगा, so watch this video till end. तो देखो ये जो है आपकी notification है और जो फॉर्म आई थी वो रिलीज़ हो गई थी पहले ही और इसका ड्यूरेशन जो है वो एट्थ एटीन्थ ऑफ अप्रैल 2024 तक था। अब बात करते हैं EWS Reservation के लिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि इसमें जो है वो आपको एज रिलैक्सेशन नहीं मिलता है। यूजुअली OBC, SC और ST में एज रिलैक्सेशन मिलता है, लेकिन EWS Category में एज रिलैक्सेशन नहीं मिलता है। अब बात करते हैं कि आपको जो है वो कब सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना होगा। तो सर्टिफिकेट आपको प्रोड्यूस करना होगा during the time of document verification. वो आपको पहले जो है वो सर्टिफिकेट नहीं प्रोड्यूस करना है, वो आपको तभी प्रोड्यूस करना है जब आपकी जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नेम आएगी। तो आप अभी आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ आपके पास अगर अभी तक आपने जो है वो सर्टिफिकेट नहीं बनवाया है तो आपको बनवा लेना चाहिए। अब देखो 8.4 क्लॉज में क्या कहा जा रहा है, यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया हुआ है कि अगर आपके पास सर्टिफिकेट जो है वो वैलिड होना चाहिए वैलिड ईयर 2024 और 2025 के लिए और based on the financial year 2023 to 2024। अब इसका मतलब क्या है कि जो आपका सर्टिफिकेट है, ये देखो जैसे एक पेज का ये जो रिजर्व ये जो सर्टिफिकेट का फॉर्मेट होता है, इसमें वैलिड ईयर के जगह पे यहाँ पे जो वैलिड ईयर आपको दिखाई दे रही है, यहाँ पे 2024 टू 2025 लिखा हो और यहाँ पे जो नीचे फाइनेंशियल ईयर है यहाँ 2023 टू 2024 लिखा हो, तभी जो है वो आपका सर्टिफिकेट वैलिड होगा। इसके रिगार्डिंग अगर आपको नहीं पता है कि सर्टिफिकेट कैसे बनता है तो मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बना दी हुई है और उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो वहाँ से जो है वो आप देख सकते हो कि सर्टिफिकेट कैसे बनवा सकते हैं EWS ब्लॉक लेवल पे, SDO level पे या फिर DM level पे। तो पूरा प्रोसीजर मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, लेकिन इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए जो है वो मैं आपको जो की पॉइंट्स है वो यहाँ पे बता दे रहा हूँ। तो आपको बता दिया मैंने कि आपका जो सर्टिफिकेट है यहाँ वैलिड ईयर और फाइनेंशियल ईयर में क्या होगा। ओके, सो ये जो है वो बातें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी और क्रूशियल डेट इन सभी के लिए भी बात करेंगे, लेकिन एक छोटी सी जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ। अगर आप स्टूडेंट्स हो और अगर आप एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो जो है वो आप Acharya Prashant की वीडियोज़ ये सभी हेल्प ले सकते हो। आपको काफ़ी मोटिवेशनल ये वीडियोज़ लगेगा और आपके अगर कोई कैरियर लाइफ रिलेटेड या इशूज़ आती है तो उनके रिलेटेड भी आप Acharya Prashant से अपने प्रश्न पूछ सकते हो। उसके लिए आप उनकी वेबसाइट पे जाके जो है वो क्वेश्चंस पूछ सकते हो। सो I hope कि आपको जो है ये वाला जो Acharya Prashant की जो वीडियोज़ हैं वो काफ़ी हेल्पफुल होंगी ड्यूरिंग your examination period. अब देखो यहाँ पे बात करते हैं क्रूशियल डेट की। तो देखो क्रूशियल डेट के लिए क्या है कि आपका जो last date of form filling, जो लास्ट डेट होता है यूजुअली क्रूशियल डेट वो होता है, लेकिन यहाँ पे जो 8.6 में क्या लिखा गया हुआ है कि जो क्रूशियल डेट है, crucial date for claim of SC, ST, OBC, EWS इन सभी के लिए जो है वो फर्स्ट अगस्त 2024 है। मीन्स आपका जो सर्टिफिकेट है वो फर्स्ट अगस्त 2024 से पहले बना होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे जो है वो दो केसेस हो सकती हैं, मैंने जो है वो दो केसेस लिए हुए हैं, हालांकि केसेस और भी हो सकती है लेकिन मैंने ये दोनों पर्टिकुलरली ली है। देखो आप जो है वो अगर सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद बनवाते हो तो और फर्स्ट अगस्त 2024 से पहले बनवाते हो तो आपका सर्टिफिकेट 100% वैलिड है। लेकिन अगर आप सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2024 से पहले बनवाते हो तो वो आपका सर्टिफिकेट जो है वो वैलिड नहीं होगा और आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम होगी और अगर आप सीट मिल भी जाती है तो आपकी जॉब चली जाएगी। तो इसलिए इस बात का बहुत बारीकी से आपको ध्यान रखना है। अगर आपके पास पुराना सर्टिफिकेट है और उसमें जो है वो वैलिड ईयर 2023 या 2024, 24 या फिर उस 2022 या फिर 2021 है तो वो सभी नहीं चलेगा। 2024 टू 2025 वाला ही चलेगा और फाइनेंशियल ईयर 2023 टू 2024 वाला ही चलेगा, क्योंकि नोटिस में जो है वो यहाँ पे जो क्लियरली मेंशन्ड है तो आप इसको वायलेट नहीं कर सकते। सो I hope कि ये जो की पॉइंट्स थे वो मैंने आपको बता दी और सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है EWS के लिए वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, फुल वीडियोस वहाँ से आप देखो और फिर आपको जो है वो सारी बातें समझ में आ जाएंगी। एसएससी की जेई की अगर टेस्ट सीरीज की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत enough number of test series आपको देखने को मिलते हैं। आइदर आप मैकेनिकल से हो, इलेक्ट्रिकल से हो या फिर सिविल से हो। यहाँ पे आप देखो कि मैकेनिकल के लिए जो है वो अराउंड 726 टेस्ट सीरीज देखने को मिल रही है। अगर इलेक्ट्रिकल के लिए देखोगे तो 698 और सिविल की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे 790 टेस्ट देखने को मिल रही है, जिसमें जो है वो 61 रिवीजन है और 84 चैप्टर वाइज टेस्ट है and other test P Y Q ये सब कुछ आपको देखने को मिल रहा है। अगर सिविल की यहाँ पे बात करें तो देखो यहाँ पे आप जैसे ही जाओगे तो टोटल टेस्ट सीरीज में आप देखो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ पे आपको सब कुछ देखने को मिल रहा है और साथ ही जो है वो आपको चैप्टर वाइज भी टेस्ट रहती है। ओके, तो आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन इसको यहाँ पे अभी देखो आपके अनलॉक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, लेकिन मैं आपको लिंक दे दूंगा जिससे जो है वो आप एक दो टेस्ट फ्री में दे पाओगे। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आपको साइन अप करना है और फिर आपका काम हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसका फुल टेस्ट जो है वो अगर लेना चाहते हो, जिसमें जो है वो देखो आपके पास ये सब कुछ रहेगा, तो उसके लिए आपको इसका पास प्रो परचेज करना पड़ेगा। तो पास प्रो की जो प्राइसिंग है उसके बारे में अगर मैं बात करूँ तो देखो इसकी प्राइसिंग जो है वो फ्लक्चुएट करते रहती है, लेकिन अभी जो इसकी प्राइसिंग है जैसे टू इयर्स की प्राइसिंग आपको 599 दिखाई दे रही है और वन ईयर की 399, लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे देता हूँ J B Y Y one six. ये वाला जो कूपन कोड आप अप्लाई कर दोगे तो आपको जो है वो फ्लैट टेन टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो ये वाला कूपन कोड को आप अप्लाई कर देना और उसके बाद जो है वो आप आइदर वन ईयर के लिए भी ले सकते हो या फिर टू ईयर के लिए। और इसके बाद जो है वो एक और मैं खासियत बता दूं कि अगर आप एक बार पास परचेज करते हो तो जितनी भी इंजीनियरिंग की एग्जामिनेशन होती है, जैसे देखो यहाँ पे जो जो भी एग्जामिनेशन आपको दिखाई दे रही है ना, ये R R B technician, S S C J E, okay, F CAT या फिर इंडियन कोस्ट गार्ड, तो जितनी भी एग्जामिनेशन होती है और सिर्फ इंजीनियरिंग की ही नहीं, S S C, banking, teaching, जितनी भी एग्जामिनेशंस होती है तो वो सारी जो है वो एक्टिवेट हो जाती है। तो ये बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा अगर आप इसका पास परचेज पास प्रो को परचेज कर लेते हो, जिसमें जो है वो आपको मीन्स More than 200 plus examinations का बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। तो ये जो है वो टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो राइट फ्रॉम द स्क्रैच.